हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी में चैप्टर नंबर 15 का पार्ट थर्ड। अगर अभी तक आपने पार्ट सेकंड विजिट नहीं किया हो तो इस कार्ड पर क्लिक करके पार्ट सेकंड विजिट कर सकते हैं। ये इस चैप्टर का लास्ट पार्ट होने वाला है जिसमें अपन को बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक करना है जिसपे आपके शॉर्ट नोट्स पूछे जा सकते हैं। तो जो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं वो करते हैं Molecular Probe. तो देखो, सबसे पहले ये चीज समझते हैं कि प्रोब वर्ड की मीनिंग क्या होती है। तो प्रोब का मतलब होता है कुछ खोजना, कुछ फाइंड करना। Molecular Probe, प्रोब का क्या मतलब होगा कि किसी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के फाइंड करने के लिए ये यूज किए जाएंगे। तो किसको फाइंड करने के लिए यूज करते हैं? जनरली जो होता है डीएनए आरएनए के लिए, और ये प्रोटीन के लिए भी हो सकता है। आपकी बुक में ऐसा दे रखा है कि Molecular Probe दो तरह के होते हैं, डीएनए और आरएनए, पर ये प्रोटीन प्रोब भी हो सकते हैं जिसके लिए एंटीबॉडी का इस्तेमाल किया जा सकता है। अपन इन पे ही फोकस करते हैं। तो probe is either a radioactive labelled और नॉन रेडियो एक्टिव लेबल्ड। मतलब प्रोब जो होता है वो बेसिकली लेबल्ड जरूर होंगे, या तो वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट रखेंगे या कोई फ्लूरोसेंट एलिमेंट रखेंगे। और ऐसा क्यों करते हैं? ताकि बाद में उनका आइडेंटिफिकेशन कर सके। रेडियो एक्टिव होगा तो उनसे रेडिएशंस वगैरह जो निकलेगी उससे अपन कर पाएंगे, और अगर फ्लूरोसेंट है तो उनकी साइन चमक से अपन उनको आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो ये जो होता है प्रोब क्या होता है, आइदर रेडियो एक्टिव लेबल्ड होते हैं या नॉन रेडियो एक्टिव लेबल्ड होते हैं, पर लेबल्ड जरूर होते हैं, ठीक है। और कैसे होते हैं? सिंगल स्ट्रैंडेड सीक्वेंस होते हैं। अब अगर सिंगल स्ट्रैंडेड सीक्वेंस है तो ये जो दूसरा सिंगल स्ट्रैंड होगा उसके साथ क्या कर सकते हैं, जाके जुड़ सकते हैं, जिसे अपन क्या कहेंगे, हाइब्रिडाइजेशन। सपोज करो कि ये अपना डीएनए और ये अपना प्रोब है, तो ये प्रोब जो होता है अपने जो भी इनका बेस पेयर होगा उस बेस पेयर के हिसाब से इसमें से किसी भी एक पर्टिकुलर जगह पर जाकर क्या हो जाएंगे, बॉन्ड बना लेंगे और उस पर्टिकुलर जगह पे जुड़ जाएंगे। अब ये जगह जो है इस पे हाइब्रिडाइजेशन हो गया। अब इस जगह पर ये प्रोब जो होता है लेबल्ड होता है, उन लेबलिंग की वजह से इसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो अपन ने वो पर्टिकुलर सीक्वेंस जो है वो क्या कर लिया, खोज लिया, ठीक है। इसीलिए इन्हें Molecular Probe कहते हैं। तो probe is either a radioactive labelled और non radioactive labelled single stranded sequence. किसके हो सकते हैं? डीएनए के भी हो सकते हैं और आरएनए के। अगर डीएनए के तो डीएनए प्रोब, आरएनए के तो RNA probe. To search for its complementary sequence. Complementary sequence को सर्च करता है। अगर आपको नहीं पता कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस क्या होता है, तो ए जो होता है वो हमेशा किसके साथ कंबाइन करना चाहता है, टी के साथ, और जी जो होता है वो सी के साथ। तो अगर एक सीक्वेंस है ए जी सी टी, तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, ए के सामने जी, सॉरी ए के सामने टी, जी के सामने सी, सी के सामने जी और टी के सामने ए, ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा।
तो अगर इसको मुझे फाइंड करना है, ए जी सी टी को फाइंड करना है, तो मुझे प्रोब क्या यूज करना चाहिए, टी सी जी ए, और वो फिर जहां पर भी वो होगा उसके साथ जाके जुड़ जाएगा। तो वापस देखते हैं, मैं फिर कह रहा हूं प्रोब क्या होते हैं, डिस्कवर या फाइंड या सर्च करने के लिए यूज किए जाते हैं। और probe is labelled single stranded sequence of DNA और RNA to search complementary sequence in a sample genome. अब कैसे करेंगे, जो प्रोब जो होगा उसको अपन क्या करेंगे, अंडर सुटेबल कंडीशन क्या करते हैं, जो अपने कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस डीएनए उनके साथ में छोड़ देते हैं। तो फिर ये पर्टिकुलर जगह पे जाके क्या करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन बनाएंगे और फिर उसे अपन क्या कर सकते हैं, विजुअलाइज कर सकते हैं। किस चीज को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, किस चीज के सीक्वेंस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, उसके बेसिस पर ये दो तरह के होते हैं, डीएनए प्रोब और आरएनए प्रोब। देखो एक एग्जांपल से मैं समझाता हूं। सपोज करो ये एक बहुत बड़ा सा डीएनए का एक सीक्वेंस था और उसमें से मुझे एक पर्टिकुलर सीक्वेंस आइडेंटिफाई करना है, और जो सीक्वेंस मुझे आइडेंटिफाई करना वो ध्यान सुनना, वो है ए ए सी सी टी ए, ये मुझे क्या करना है, खोजना, ठीक है। तो ये करने के लिए अभी तो अपन तो बोर्ड पे तो ऐसे लिखते हैं, ऐसे दिखता तो है नहीं, तो ये करने के लिए मैं क्या करूंगा, एक प्रोब यूज करूंगा और प्रोब पे इसके कॉम्प्लीमेंट्री लूंगा। ए की जगह क्या लिखा हुआ टी, ए की जगह क्या लिखा हुआ टी, सी की जगह क्या लिखा हुआ जी, सी की जगह क्या लिखा हुआ जी, टी की जगह क्या लिखा हुआ ए, ए की जगह क्या लिखा हुआ टी। तो ये अपना एक पर्टिकुलर हो गया, ठीक है। ये प्रोब है, इसको इसके साथ ऐड करेंगे तो ये पूरे सीक्वेंस में से ये उस जगह जाके जुड़ जाएगा जहां ये मिलेगा। देखो ये यहां पर मिल गया, इसके साथ बॉन्ड बना लेगा। और ये वाला पार्ट अब आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि या तो ये जो प्रोब है ये रेडियो एक्टिव होगा या फिर ये फ्लोरोसेंट होगा तो साइन होगी, तो उस बेसिस पे अपन इसको क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं ऑटो रेडियोग्राफी से। तो अपन एक पर्टिकुलर सीक्वेंस को क्या किया, खोजा है, सर्च किया, इसलिए इसको क्या कहेंगे, प्रोब कहेंगे, क्योंकि ये डीएनए में खोजा है, ये डीएनए प्रोब हो गया, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है, तो identification of a specific DNA fragment in genetic research, used in forensic science. Forensic science बोले तो जहां क्रिमिनल्स, मर्डर्स या फिर पेरेंटल इश्यू वगैरह ये जो होते हैं उनमें जो डिटर्मिनेशन करने के लिए यूज किए जा सकते हैं। और ऐसे केस को अपन क्या कहते हैं, DNA Fingerprinting, जो इस चैप्टर में अभी अपन आगे देखने वाले हैं, ठीक है। और उसमें भी अपन प्रोब यूज करेंगे। प्रोब अपने आगे आज के जो भी टॉपिक होगा उसमें लास्ट में आइडेंटिफिकेशन के लिए ऐसा लिखा हुआ जरूर होगा, प्रोब प्रोब प्रोब, ठीक है। Detection of food contamination, identification of advance crop species, basically particular sequence identify करना है, उसके यूजेज अलग अलग हो सकते हैं। तो ये अपना क्या था, Molecular Probe के बारे में। आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है डीएनए library और जीन लाइब्रेरी।
तो देखो आपकी बुक में दो लाइब्रेरी दे रखी है, एक Genomic library और एक cDNA library, और ये दोनों ही लाइब्रेरी किसके अलोंग में आती है, डीएनए या जीन लाइब्रेरी के अंदर। देखो अपनी जो बॉडी में जो सेल होती है, सेल के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम, और वो क्रोमोसोम जो होता है वो किसका बना होता है, जेनेटिक मटेरियल, जिसको अपन क्या कहते हैं अपनी बॉडी में डीएनए होता है। कुछ में आरएनए भी होता है ये जेनेटिक मटेरियल। और इन डीएनए का पर्टिकुलर सीक्वेंस, एक छोटा सा सीक्वेंस या एक पर्टिकुलर सेगमेंट जो होता है एक करेक्टर को कंट्रोल करता है, जिसको अपन क्या कहते हैं, जीन। ठीक है, और इन्हीं जीन की लाइब्रेरी बनानी है, इसको अपन क्या कहेंगे, जीन लाइब्रेरी, क्योंकि वो जीन जो होते हैं वो डीएनए के सेगमेंट होते हैं या डीएनए के पर्टिकुलर सीक्वेंस होते हैं, इसलिए इसे DNA library भी कहते हैं। और gene library is the collection of different DNA sequence, मतलब हर वो छोटा छोटा सेगमेंट जो एक पर्टिकुलर करेक्टर कंट्रोल करे किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल में, उन सारे सेगमेंट को अलग करना है और उन सब सेगमेंट को क्या करना है, अपन को क्लोनिंग वेक्टर के साथ में क्या कर देना है, क्लोन करके उसकी मल्टीपल कॉपी बना लेनी, और मल्टीपल कॉपी बना देंगे तो वो क्या कहलाएगी, लाइब्रेरी कहलाएगी। तो a gene library is the collection of different DNA sequence from an organism where each sequence have been cloned into vector for ease of purification, storage और एनालिसिस। मैं फिर समझाता हूँ क्या करना है। जो किसी पर्टिकुलर सेल है, ये मान लो कोई एक सेल है, उसका अपन को क्या करना है, डीएनए लेना है और उस सेल का जो डीएनए है उसका हर छोटा छोटा सेगमेंट अलग कर लेना है। पहले तो क्यों करना है, क्योंकि हर सेगमेंट या हर पर्टिकुलर सीक्वेंस जो होगा वो एक करेक्टर को कंट्रोल करेगा, उसी को ही अपन क्या कहेंगे, जीन। तो ये डीएनए सीक्वेंस को सेपरेट कर रहे हैं, मतलब ऐसा समझ लो जीन को सेपरेट कर रहे हैं, और फिर उन्हें क्या करना है, उनकी क्लोनिंग कराने के लिए उन्हें वेक्टर में इंसर्ट करा देना है और उन्हें अलग अलग उन हर पर्टिकुलर सीक्वेंस की अलग अलग बैक्टीरियल कॉलोनी बना लेनी है और उन्हीं कॉलोनी को अपन लाइब्रेरी कहेंगे। अब ये जो डीएनए लाइब्रेरी होती है वो दो तरह की हो सकती है, Genomic library और cDNA library. अब दो तरह की किस बेसिस पे, उसको अपन समझते हैं। तो अगर अपन ये पूरा डीएनए लाइब्रेरी बनाने के लिए जो मतलब जो डिजायर्ड सेल थी या जो टारगेट सेल थी उसका खुद का डीएनए यूज कर रहे हैं, ठीक है, तब तो वो बनेगी Genomic library. क्या बनेगी, Genomic library. और अगर अपन उस सेल का एमआरएनए यूज कर रहे हैं, क्या यूज कर रहे हैं, एमआरएनए, तो फिर अपन को तो बनानी थी DNA library, तो पहले अपन उसका एमआरएनए यूज करेंगे और फिर उस एमआरएनए से डीएनए बनाएंगे। जनरली डीएनए से क्या बनता है, एमआरएनए। यहाँ पर क्या करेंगे, एमआरएनए से डीएनए बनाएंगे, जिसको क्या कहेंगे, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, और इसको कहेंगे कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, cDNA.
तो अगर किसी सेल का एमआरएनए यूज करूं, फिर उससे cDNA बनाऊं, फिर लाइब्रेरी बनाऊं, तो उसे cDNA library कहते हैं। और अगर किसी सेल का मैं डीएनए यूज करूं और उसी की डायरेक्ट क्लोनिंग वगैरह कॉपी वगैरह क्रिएट करूं तो उसे क्या कहेंगे, Genomic library कहेंगे। वन बाय वन अपन को ये दोनों अच्छे से समझना है और ये भी देखना है कि क्यों Genomic library होने के बावजूद ये इतना लंबा सा प्रोसेस करता है। पहले एमआरएनए निकालेंगे, फिर cDNA बनाएंगे और फिर लाइब्रेरी बनाएंगे। ठीक है, फर्स्ट लेते हैं Genomic library. तो सबसे पहले ये देखते हैं जीनोम क्या होता है। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म की, किसी एक सेल का कंप्लीट हैप्लॉइड डीएनए सेट जो होता है उसे अपन क्या कहते हैं, जीनोम। मतलब किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो हैप्लॉइड डीएनए सेट है, जैसे अपने ह्यूमन में कितना होता है, 46 क्रोमोसोम होते हैं, पर अपने पता है हैप्लॉइड सेट अपना क्या होगा, 23 क्रोमोसोम का, क्योंकि हर क्रोमोसोम जो होता है उसकी क्या होती है, कॉपी होती है। तो उस कंप्लीट हैप्लॉइड सेट का अपन जो सेट है उसे अपन क्या कहेंगे, जीनोम कहेंगे। और इस जीनोम के हर एक डीएनए सीक्वेंस या हर डीएनए सेगमेंट जो एक पर्टिकुलर फंक्शन करे उसके अपन फ्रेगमेंट बनाकर उसकी अपन अगर लाइब्रेरी बनाए, उसकी अपन कॉपी बनाए, तो उसे अपन क्या कहेंगे, Genomic library कहेंगे। ठीक है, तो genomic library is the collection of the cloned fragment of the complete genome of an organism. एक ऑर्गेनिज्म के कंप्लीट जीनोम का क्या करना है, उसके फ्रेगमेंट बनाने हैं और उन फ्रेगमेंट की क्या करनी है, क्लोनिंग करनी है, और फिर उसकी जो लाइब्रेरी बनेगी उसे क्या कहेंगे, Genomic library. दो डेफिनेशन यहाँ से पूछी जा सकती है, जीनोम क्या होते हैं और Genomic library क्या होती है। तो जीनोम क्या होता है, किसी भी ऑर्गेनिज्म का कंप्लीट हैप्लॉइड सेट वो क्या कहलाएगा, जीनोम कहलाएगा। और उसके उस कंप्लीट जीनोम का क्या करना है, फ्रेगमेंट करने हैं और उनकी क्लोनिंग करनी है और उससे लाइब्रेरी प्रिपेयर करनी है, उसे अपन क्या कहेंगे, Genomic library. कोई तकलीफ नहीं। अब देखो करेंगे क्या, सबसे पहले उसका क्या करेंगे, उस सेल से कंप्लीट जीनोम से कंप्लीट जीनोम एक्सट्रैक्ट करेंगे, बोले तो जो डीएनए है उसको एक्सट्रैक्ट करेंगे और उसको फिर बाद में क्या करेंगे, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम से क्या कर देंगे, कट कर देंगे, तो उसके बहुत सारे फ्रेगमेंट आ जाएंगे। समझने के लिए अपन तीन तरीके के समझते हैं, उसमें तीन तरह के फ्रेगमेंट है। फिर क्या करेंगे, जितने फ्रेगमेंट होंगे उस हिसाब से उतने ही अपन क्या करेंगे, वेक्टर यूज करेंगे और इन वेक्टर को भी अपन क्या करेंगे, पहले कट करेंगे उसी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से, और फिर इन दोनों को क्या करेंगे, डीएनए लाइगेज से क्या कर देंगे, सर्कुलर रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना लेंगे। ये अभी अपन देख चुके हैं पिछले वीडियो में कि ये सब कैसे करते हैं। अब अलग अलग वेक्टर जो होगा उसमें अलग अलग डीएनए का क्या होगा, फैक्टर होगा। फिर इन वेक्टर इन वेक्टर्स को क्या करेंगे, होस्ट सेल में क्या करेंगे, इंसर्ट करवा देंगे, जैसे ई कोलाई में इंसर्ट करवा दिया, ये अपन ने करवा दिया। इसके बाद इनको क्या करते हैं, ग्रो करने देते हैं और इनका पॉलीमराइजेशन होगा, बोले तो इनकी क्लोनिंग होती जाएगी और अलग अलग की अलग अलग क्या बन जाएगी, कॉलोनी बन जाएगी। जैसे मान लेते हैं इस वाले की कॉलोनी ये, इसमें बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया हैं जिसमें ये वाला प्लाज्मिड है और इसमें ये बहुत सारे ऐसी बैक्टीरिया है जिसमें ये वाला वेक्टर है, इसमें बहुत सारी वेक्टर, सॉरी बैक्टीरिया ऐसे हैं जिसमें ये वाला वेक्टर है। और इस तरीके से अलग-अलग कॉलोनी बन जाएगी। हर एक कॉलोनी जो है एक तरह की क्या है, Genomic library है। अगर अपन को आइडेंटिफाई करना हो कि इनमें से कौन सी कॉलोनी ए है, कौन सी बी है, कौन सी सी है, मतलब आइडेंटिफाई करना हो कि इसमें से पर्टिकुलर सेगमेंट कौन सा है, तो फिर अपन डीएनए प्रोब यूज कर सकते हैं, जो अभी अपन समझ चुके हैं। तो अगर स्क्रीनिंग करवानी है तो डीएनए प्रोब भी यूज कर सकते हैं। तो ये जो है ये स्टेप्स ऑफ Genomic library है। सबसे पहले कंप्लीट जीनोम जो होता है डोनर सेल का, उसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करके डीएनए फ्रेगमेंट बनाएंगे। उसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करके अपन वेक्टर डीएनए को भी खोलेंगे। फिर उन दोनों को डीएनए लाइगेज से क्या करेंगे, मिक्स कर देंगे, जिससे क्या होगा, सर्कुलर रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन जाएगा ये सब। फिर इन सर्कुलर रिकॉम्बिनेंट डीएनए को क्या करेंगे, होस्ट में ट्रांसफर करेंगे, बोले तो ई कोलाई में, जिसे क्या कहेंगे, इंसर्शन इनटू बैक्टीरियल सेल। फिर उसमें कॉपी क्रिएट होती रहेगी, जिससे अलग-अलग कॉलोनी बन जाएगी और यही कॉलोनी क्या कहलाती है, Genomic library. और उसकी स्क्रीनिंग करवानी हो, उसे आइडेंटिफाई करना हो, मार्क करना हो, तो फिर अपन डीएनए प्रोब क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ये अपने किसके बारे में, Genomic library के बारे में। नेक्स्ट है cDNA library. जैसे Genomic library जब की थी तो सबसे पहले अपन ने ये देखा था कि जीनोम क्या होता है और फिर देखा था जीनोम लाइब्रेरी। ठीक वैसे वैसे पहले ये देखते हैं cDNA किसे कहते हैं। तो DNA produce from RNA by reverse transcription is called complementary DNA और कॉपी डीएनए। देखो मैं पहले भी बोल चुका हूँ, जनरली क्या होता है, डीएनए से जीन एक्सप्रेशन जब होता है तो डीएनए से आरएनए बनता है, और डीएनए से आरएनए बनने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। अगर अपन उल्टा करवाएं, उस आरएनए से क्या बना दें, डीएनए बना दें, तो इसे क्या कहेंगे, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और जो डीएनए बनेगा उस डीएनए को क्या कहेंगे, cDNA, complementary DNA, copy DNA. और ऐसी डीएनए library या जीन लाइब्रेरी जो cDNA से बनाई गई हो और वो cDNA कहाँ से निकाला गया हो, एमआरएनए से, तो उसे अपन क्या कहेंगे, cDNA library. अब क्वेश्चन ये उठता है कि अपन को ये इतना घुमाकर करने की कहाँ जरूरत थी, जब अपने पास किसी सेल से ऐसी एबिलिटी है, अपने पास किसी सेल से उसका जीनोम के हर डीएनए का सेगमेंट जो है अलग करके अपन उसकी क्लोनिंग करवा के Genomic library बना सकते हैं, तो फिर cDNA library बनानी ही क्यों है? तो उसको अपन समझते हैं कि देखो ये यहाँ पर समझो, ये एक यूकैरियोटिक सेल का क्या है, डीएनए। और अपन बेसिकली डीएनए library बनाने का मकसद अपने ये होता है कि उसकी हर एक कोडिंग साइट की अपने पास कॉपी हो। तो जो यूकैरियोटिक का डीएनए होता है उसका डीएनए को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। कुछ हिस्से उसके कहलाते हैं एक्सॉन, और उन एक्सॉन के बीच बीच में कुछ हिस्से होते हैं जिन्हें कहते हैं इंट्रॉन।
इनमें से जो एक्सॉन जो है वो कोडिंग करते हैं, मतलब जीन एक्सप्रेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब ये पर्टिकुलर इनके पास ऐसी सीक्वेंस है जिसे बाद में एमआरएनए पे कॉपी किया जाएगा, फिर एमआरएनए इनके हिसाब से क्या करेगा, पर्टिकुलर कोई प्रोटीन बनाएगा और वो प्रोटीन अपनी बॉडी में कुछ काम करेगा। मतलब जो प्रोटीन की कोड है वो सिर्फ किसके पास है, एक्सॉन के पास है। और इनके बीच बीच में ये जो सीक्वेंस है इन्हें क्या नॉन कोडिंग सीक्वेंस जो है उसे अपन क्या कहेंगे, इंट्रॉन कहेंगे। तो अगर मैं जीनोमिक डीएनए की लाइब्रेरी बनाता हूं तो उसमें एक्सॉन के साथ साथ किस कौन आ जाता है, इंट्रॉन भी आ जाता है। और फिर इसको मैं एक तो दो प्रॉब्लम है, इसकी मैं क्या नहीं करवा सकता, एक्सप्रेशन नहीं करवा सकता प्रोकैरियोटिक सेल में, क्योंकि उसमें ये इंट्रॉन भी है साथ में। अगर खाली कोडिंग वाला सीक्वेंस होता, खाली एक्सॉन होता तो उसको प्रोकैरियोटिक सेल में क्या करा सकता हूँ, उसकी एक्सप्रेशन भी करवा सकता हूँ। और ये कि मेरे को इंट्रॉन तो चाहिए भी नहीं थे। यही वजह है कि अपन क्या करते हैं, cDNA बनाते हैं। अब उसमें क्या होगा, तो देखो जनरली अपनी बॉडी में क्या होता है, जब डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन की वजह से आरएनए बनता है तो पहले तो क्या होता है, देखो ये डबल स्ट्रैंडेड था, ये सिंगल स्ट्रैंडेड है और हर चीज़ इसमें कॉपी हो जाएगी। एक्सॉन की जगह एक्सॉन आ रहे हैं, इंट्रॉन की जगह इंट्रॉन आते हैं। लेकिन उसके बाद में एक प्रोसेस होता है जिसे कहते हैं आरएनए स्प्लाइसिंग, बोले तो कैंची से काट काट के कुछ हिस्सों को वापस जोड़ देना। तो इस आरएनए स्प्लाइसिंग कब होती है, जब आरएनए मैच्योर बनता है, मतलब मैच्योरेशन होता है, तो ये बीच के हिस्से हटा दिए जाते हैं और जो मैच्योर एमआरएनए होगा उसमें सिर्फ और सिर्फ कौन वाले, कौन से पार्ट होंगे, एक्सॉन पार्ट होंगे। अगर मैं किसी सेल से एमआरएनए निकालूं तो उसमें सिर्फ कौन से पार्ट होंगे, एक्सॉन वाले। और अब अगर इससे डीएनए बनाऊं तो उस डीएनए में भी सिर्फ क्या होंगे, एक्सॉन वाले। और अगर उसमें सिर्फ एक्सॉन वाले हैं तो उस cDNA से जो लाइब्रेरी बनेगी उसे अपन क्या कहेंगे, cDNA library. और एक अचीवमेंट और क्या होगी कि ये cDNA जो होता है वो प्रोकैरियोट में भी क्या कर सकेगा, एक्सप्रेस कर सकेगा। ठीक है, यही वजह है कि अपन को क्या करनी चाहिए, cDNA library बनानी चाहिए। यही यहाँ पर लिखा हुआ है कि DNA of eukaryotic contain introns, regulatory region, repetitive sequence, only exon contain coding information. During mRNA formation, intron and these non-essential parts removed by RNA splicing. These mRNA contain only exon, so they are used. अब क्वेश्चन ये उठता है, जब mRNA के अंदर ये सारी थी तो mRNA की लाइब्रेरी बना लेते, फिर उसे डीएनए बनाने की क्या नीड है? तो देखो mRNA जो होता है वो हर आरएनए की तरह सिंगल स्ट्रैंडेड होता है और सिंगल स्ट्रैंडेड वाले में चेंजेज आसानी से हो जाता है, इसका मतलब वो स्टेबल नहीं है। जबकि डीएनए में एक फ़ायदा क्या होता है, डीएनए डबल स्ट्रैंड होता है तो उसमें चेंजेज के चांसेज कम होते हैं। तो यही वजह है कि डायरेक्ट अपन एमआरएनए को यूज नहीं करते क्योंकि वो क्या है, कम स्टेबल है, इसलिए इस एमआरएनए को किस में कन्वर्ट कर देंगे, cDNA में कन्वर्ट कर देंगे।
ताकि एक स्टेबल चीज बने और फिर उसकी अपन कॉपी क्रिएट करेंगे। ये वजह है कि अपन क्या क्रिएट करते हैं, cDNA library create करते हैं। समझ में आया आप सबको? अब अपन देखते हैं कि इसकी लाइब्रेरी कैसे क्रिएट करते हैं। पहले आप ये नोट कर लीजिए। सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, एक ऐसी सेल चूज करेंगे जिसमें फंक्शनल प्रोटीन बनती हो और उस सेल से अपन फंक्शनल प्रोटीन बनाने वाली सेल से एमआरएनए क्या करेंगे, ऑब्टेन करेंगे। फिर इस एमआरएनए पर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम से डीएनए बनाएंगे, जिसे अपन क्या कहेंगे, cDNA या कॉपी डीएनए। इसके बाद के सारे प्रोसेस वो के वो ही है जो Genomic library में थे। इस cDNA को रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज से क्या करेंगे, फ्रेगमेंट बनाएंगे, वेक्टर डीएनए के भी फ्रेगमेंट बनाएंगे उसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज से, फिर उन दोनों को डीएनए लाइगेज से क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे, सर्कुलर रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनेगा, उसे अपन ई कोलाई में ट्रांसफ़र करेंगे या किसी और होस्ट सेल या बैक्टीरियल सेल में ट्रांसफ़र करेंगे, फिर वहाँ पर उसकी कॉपी क्रिएट होगी, अलग-अलग कॉलोनी बनेगी और हर एक कॉलोनी किसको बिलोंग करती है, cDNA library को। और अगेन इनकी अगर मेरे को स्क्रीनिंग करवानी है, आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी कौन सी है, तो फिर डीएनए प्रोब यूज कर सकते हैं। ठीक है, एकदम सिंपल सा।
नेक्स्ट अगला टॉपिक लेते हैं अपन, techniques of analysis of clone gene. ठीक है, इसमें अपन को कुछ टेक्निक्स करनी है। पहले करना है gel electrophoresis, फिर अपन को करना है Blotting, उसके बाद अपन को एक तो करना है RFLP और एक अपन को करना है PCR और एक DNA Fingerprinting. ये पांच टेक्निक के बारे में करना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है gel electrophoresis. तो gel electrophoresis जो होता है, देखो electrophoresis आपने केमिस्ट्री में सुना होगा, चार्ज पार्टिकल जो होते हैं वो अपोजिट इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करते हैं, इसको क्या कहते हैं, electrophoresis. और ये मूवमेंट अगर अपन किसी पर्टिकुलर सुटेबल जेल में करवाएं तो इसे क्या कहेंगे, gel electrophoresis कहेंगे। ठीक है, कोलाइडल वाला सॉल्यूशन जो चैप्टर है आपका, चैप्टर नंबर फिफ्थ केमिस्ट्री में सरफेस केमिस्ट्री, उसमें electrophoresis दे रखा है। ठीक है, अब यहां पे चार्ज पार्टिकल कौन से है, तो डीएनए जो होते हैं वो चार्ज पार्टिकल होते हैं। ठीक है, अगर एक डीएनए को कैथोड और एनोड के बीच में रखा जाए तो डीएनए जो है एनोड की तरफ क्या करेंगे, मूव करेंगे। अब ऐसे तो सारे ही कर जाएंगे, तो उनका ये मूवमेंट मुश्किल करने के लिए बीच में क्या फिल कर लेते हैं, सुटेबल जेल। और जेल में छोटे छोटे से पोर होते हैं, उन पोर से वो मूव कर सकते हैं। अब जब इस जेल में छोड़ देंगे तो जो सेगमेंट रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से अपन क्या करते हैं, छोटे छोटे टुकड़े बना लेते हैं। अब ये टुकड़े जो होते हैं, ध्यान से सुनना, वो क्या करेंगे, एनोड की तरफ मूव करेंगे। जो छोटा होगा वो आसानी से मूव कर जाएगा, जो बड़ा होगा वो मुश्किल से मूव कर पाएगा, जो सबसे बड़ा होगा और मुश्किल से मूव करेगा। तो साइज के अकॉर्डिंग यहां पर क्या हो जाएंगे, वो फ्रेगमेंट अरेंज हो जाएंगे। और यही मोटिव होता है किसका, gel electrophoresis का।
तो gel electrophoresis is a technique for separating charge molecule with different size. और यहाँ पे चार्ज मॉलिक्यूल जनरली कौन से यूज किए जाते हैं, डीएनए। जैसे सपोज करो कि ये एक चीज है जिसमें जेल डाल, जेल फिल किया हुआ है यहाँ पर, यहाँ ऊपर से अपन डीएनए को, डीएनए का जो सैंपल है जिसमें फ्रेगमेंट है, और उसको किसी बफर सॉल्यूशन के साथ में यहाँ पर डाल देते हैं। ये जो, ये अपने छोटे-छोटे से कुएं जैसे हैं, वेल कह सकते हैं, इनमें पुट कर देते हैं। अब यहां से ये क्या करेंगे, जो यहाँ पे कैथोड या एनोड, तो ये नीचे की तरफ क्या करने लगेंगे, मूव करने लगेंगे। जो सबसे छोटी साइज के होंगे वो सब, सबसे आगे चले जाएंगे, बाकी बीच वाले सबसे बड़ी साइज वाले ऊपर। इस तरीके से साइज के हिसाब से ये सब अलग-अलग क्या हो गए, अरेंज हो गए। जो लॉन्गर डीएनए मॉलिक्यूल था वो सबसे लास्ट, सबसे ऊपर रह जाएगा, और जो शॉर्टर है वो सबसे नीचे की तरफ मूव करेगा। इस तरीके से साइज से ये क्या हो जाएंगे, अरेंज। ये अपना gel electrophoresis. तो देखते हैं क्या है। तो in a gel the negatively charge DNA, ये याद रखो डीएनए कैसा है, नेगेटिव चार्ज, यही वजह है कि वो एनोड पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूव करता है, move towards positive electrode at a rate inversely proportional to their length. मतलब किस रेट से मूव करेंगे, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ। इसका मतलब जितनी छोटी साइज होगी उतना ही जल्दी से मूव कर जाएंगे, और जितनी बड़ी साइज होगी उधर ही रह जाएंगे, ठीक है। So by applying electric field DNA fragment arrange according to size. Two kind of gel use कर सकते हैं, एगेरोस जेल और पॉलीएक्रिल एमाइड जेल। और ये भी आपको पूछा जा सकता है कि gel electrophoresis में कौन से जेल यूज करते हैं, तो एग्रोस जेल और पॉलीएक्रिल एमाइड जेल, ठीक है। जेल कंटेन पोर, जेल में क्या होता है, छोटे छोटे पोर होते हैं जो मूवमेंट तो करने देते हैं, जिन्हें मॉलिक्यूलर सीव्स, सीव्स का मतलब छाननी, किसी को छान रहे हैं, और किसको छान रहे हैं अपन, मॉलिक्यूल्स को छान रहे हैं। देखो अपन जनरली जो छाननी होती है अपने घरों में, जो अपन आटा वगैरह या किसी भी चीज को छानने के लिए यूज करते हैं, उसके जो पोर होते हैं वो सर्टेन साइज के को तो पास होने देते हैं और बाकी को पीछे रख लेते हैं। तो बड़े तो पीछे रह जाते हैं, छोटे आगे निकल जाते हैं। यहाँ पे भी ऐसे ही कुछ हो रहा है, इसीलिए इन जेल को क्या कहते हैं, मॉलिक्यूलर सीव्स। तो देखो दो क्वेश्चन अपने बन गए यहाँ पर छोटे छोटे से, एक तो मॉलिक्यूलर सीव्स किसे कहते हैं, इन जेल्स को कहते हैं, ठीक है। और जो होता है कि gel electrophoresis में कौन से जेल यूज करते हैं, तो एगेरेस जेल और पॉलीएक्रिल एमाइड जेल, ठीक है, कोई तकलीफ नहीं। आगे बढ़ते हैं। जब ये फ्रेगमेंट या बन जाएंगे तो इन फ्रेगमेंट को देखने के लिए अपन ऑटो रेडियोग्राफी यूज करेंगे, ठीक है। और उनको मतलब वो ऑटो रेडियोग्राफी में वो साइन करे, इसलिए उसे फ्लूरोसेंट डाई इथीडियम ब्रोमाइड से क्या करते हैं, कलर करते हैं। और इथीडियम ब्रोमाइड जो होता है वो ऑरेंज कलर के बैंड बनाता है ताकि उसे आसानी से चेक किया जा सके। तो वापस रिपीट करता हूं, पहले कि gel electrophoresis क्या है, तो ये एक टेक्निक है जिससे चार्ज मॉलिक्यूल जो होते हैं उनको साइज के हिसाब से अरेंज कर सकते हैं। जनरली अपन डीएनए के लिए यूज करते हैं। इसमें कौन सा जेल यूज करते हैं, एगेरोस जेल और पॉलीएक्रिल एमाइड जेल। जेल का क्या काम है, ये मॉलिक्यूलर सीव्स की तरह काम करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो बैंड बनेंगे उन्हें देखने के लिए कौन सी डाई यूज करते हैं, इथीडियम ब्रोमाइड यूज करते हैं। कैसे कलर के बैंड बनेंगे, ऑरेंज कलर के बैंड बनेंगे यूवी रेज में। तो ये सब पूरा डिस्क्रिप्शन भी आ सकता है, बीच में से छोटे-छोटे क्वेश्चन भी बन सकते हैं, ठीक है। तो आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट जो टेक्निक है उसे अपन कहते हैं Blotting. क्या कहते हैं? Blotting. अब देखो सबसे पहले ये टेक्निक बाद में समझेंगे, अपन एक कॉमन वर्ड का मीनिंग समझते हैं। अगर एक इंग्लिश में ब्लॉट लिखा हुआ है उसका मीनिंग क्या होता है, तो ब्लॉट का मतलब होता है एक स्पॉट बनाना, ठीक है। अब ये स्पॉट अपन किस चीज का बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं, वो अपन समझते हैं। देखो अभी तक अपन ने एक चीज देखी है कि gel electrophoresis करवाते हैं और वो अपन को जरूरी क्यों है, ताकि डीएनए के जो फ्रेगमेंट है उनको साइज के अलोंग क्या कर सके, अरेंज कर सके। लेकिन ये सारी चीजें अभी कहाँ पर पड़ी है, जेल में। यहाँ से जेल से इस चीज को ट्रांसफर करना है किसके ऊपर, एक सुटेबल कैरियर के ऊपर, जैसे नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर ट्रांसफर करना है। और वहाँ ट्रांसफर करेंगे तो उसका ये पर्टिकुलर यहाँ पर एक स्पॉट बन जाएगा। और इसी चीज को, इसी ट्रांसफर करने की टेक्निक को मैं क्या कहता हूँ, Blotting कहता हूँ। तो Blotting क्या है, it is a method used in molecular biology to transfer protein, DNA, RNA on to carrier. जैसे नाइट्रोसेलुलोज पेपर एक तरह का कैरियर है, and then identify them with the help of molecular probe. और फिर उनमें कोई जो भी आपका टारगेट जो है, सीक्वेंस है उसे आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। और ये क्या कहलाती है, Blotting कहलाती है, ठीक है। देखो डेफिनेशन में तीन वर्ड आ रहे हैं, प्रोटीन के लिए Blotting हो सकती है, डीएनए के लिए Blotting हो सकती है और आरएनए के लिए। इसी के बेसिस पे Blotting जो होती है वो तीन तरह की होती है, साउदर्न, नॉर्दर्न और वेस्टर्न Blotting. तो देखो जो सबसे पहली डिस्कवर्ड हुई थी वो हुई थी साउदर्न Blotting, और किसके लिए डिस्कवर्ड हुई थी, डीएनए के लिए। और ये किसने डिस्कवर्ड की थी, ई एम साउदर्न ने। इन्होंने कैरियर के फॉर्म में नाइट्रोसेलुलोज का पेपर यूज किया था और जब gel electrophoresis करवाते हैं तो उसमें एगेरोस जेल यूज किया था, ठीक है। उसके बाद में ये तो डीएनए के लिए थी, कुछ टाइम बाद में आरएनए के लिए भी क्या हुई, Blotting टेक्निक ऑलमोस्ट लगभग उसी मेथड में डिस्कवर्ड हुई, किससे, एल्विन और उसके जो भी साथ में फॉलोअर थे उनसे, और इसे नाम दिया गया नॉर्दर्न। देखो साउदर्न नाम देने का कारण था साइंटिस्ट का नाम है, पर नॉर्दर्न साइंटिस्ट का नाम नहीं है, पर अब ये ऐसे दिया गया साउथ और फिर क्या हो गया नॉर्थ, ठीक है, ताकि याद रहे कि एक डीएनए था तो एक डीएनए का अपोजिट क्या हो गया आरएनए, ठीक है। यहाँ पर चीज दो चीजें चेंज होती है, एक तो एगेरोस जेल यूज नहीं करते, उसकी जगह फॉर्मेल्डिहाइड एग्रोस जेल यूज करते हैं, मतलब एग्रोस जेल में फॉर्मेल्डिहाइड की अमाउंट ज्यादा लेते हैं। और दूसरा नाइट्रोसेलुलोज पेपर यूज ना करके ओबीएम पेपर यूज करते हैं या ओबीएम यूज करते हैं, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है, एमिनो बेंजाइल ऑक्सीमिथाइल मेम्ब्रेन, ठीक है।
और ये किसके लिए यूज करते हैं? आरएनए के लिए। तो डीएनए के लिए Blotting हो गई, आरएनए के तो प्रोटीन के लिए भी होगी, उसको नाम दे दिया गया वेस्टर्न Blotting. और ये टॉबिन और उसके जो भी फॉलोअर थे उन्होंने डिस्कवर की थी। इसमें नाइट्रोसेलुलोज पेपर भी यूज कर सकते हैं और नाइलॉन मेम्ब्रेन भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर जो जेल है वो जेल यूज करते हैं सोडियम डोडेसाइल सल्फेट, जिसको शॉर्ट में लिखेंगे एसडीएस, और पॉली एक्राइल एमाइड जेल जिसे शॉर्ट में लिखेंगे पीएजीई। तो यहाँ पर क्या यूज करते हैं? एसडीएस पेज यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? SDS page. तो ये तीन तरह की अपने क्या है, Blotting टेक्निक है, जिसमें अपन क्या करेंगे, जेल से ट्रांसफर करेंगे किसी सूटेबल कैरियर पे। क्या ट्रांसफर करेंगे? या तो प्रोटीन या डीएनए या आरएनए, और बाद में उन्हें आइडेंटिफाई करेंगे। ठीक है, क्योंकि जेल पे फर्दर प्रोसेसिंग करना मुश्किल होता है तो उसे अपन एक सूटेबल कैरियर पे ट्रांसफर कर लेते हैं और इसी टेक्निक को क्या कहते हैं, Blotting. और ये तीन तरह की होती है, साउदर्न डीएनए के लिए, नॉर्दर्न आरएनए के लिए और वेस्टर्न प्रोटीन के लिए। ठीक है, अपनी बुक में एक का थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन है, किसका, साउदर्न का, तो अपन उसको स्टडी करते हैं। सबसे पहले लेते हैं अपन, सबसे पहले क्या अपन को ये एक ही Blotting करनी है, कौन सी, southern blotting. Southern blotting is a blotting technique for DNA. किसके लिए यूज करते हैं ये? डीएनए के लिए। In which if fragment DNA of agarose gel transfer on to nitrocellulose paper. कहाँ पे ट्रांसफर करते हैं? नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे ट्रांसफर करते हैं और बाद में वहाँ आइडेंटिफाई कर सकते हैं किससे, डीएनए प्रॉब से। और ये किसने डिस्कवर्ड की थी? ई एम साउदर्न ने की थी 1975 ईयर का कोई लोड नहीं है, अपन को नाम याद रखना है। अगर इसके जितने भी स्टेप है उसे डायग्राम से समझने की कोशिश करें तो उसे देखते हैं। सबसे पहले डीएनए का मॉलिक्यूल होगा, उसे क्लीव करेंगे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से तो उसके फ्रेगमेंट आएंगे। उन फ्रेगमेंट को साइज के अकॉर्डिंग अरेंज करने के लिए gel electrophoresis यूज करेंगे तो कुछ इस तरीके के पैटर्न मिलेंगे। अब अपन को क्या करना है, एक काम तो और करना है, इससे पहले अपन को यहाँ पर डीनेचुरेशन करना है। क्या करना है? डीनेचुरेशन। और इसका मतलब होता है कि ये जो अपने, अ, जो डीएनए के डबल स्ट्रैंड है उसको अपन किस में कन्वर्ट करेंगे, सिंगल स्ट्रैंड में। ठीक है, और इसके बाद आगे की टेक्निक को क्या करना है, स्टार्ट करना है। तो आगे करने से पहले डीनेचुरेशन करेंगे। अब देखो आगे देखते हैं। सबसे पहले ये देखो आप, इसको मैं थोड़ा आपके लिए जूम कर देता हूँ, देखो अच्छे से समझना इसको। ये अपना जो बीच में येलो कलर की जो ये दिख रही है ये अपनी एग्रोस जेल है जिसके अंदर डीएनए के फ्रेगमेंट है। और मैं ये चाहता हूँ कि ये एग्रोस जेल से किसी कैरियर पे आ जाए, तो जिस कैरियर पे भी मुझे ट्रांसफ़र करना है उस कैरियर को इसके ऊपर रख दूंगा। जैसे यहाँ पर क्या रखना है, नाइट्रोसेलुलोज पेपर।
अब क्वेश्चन उठता है ये यहाँ से इस पे कैसे जाएंगे, तो अरेंजमेंट क्या करेंगे, एग्रोस जेल के ठीक नीचे क्या करेंगे, फिल्टर पेपर, उसके ऊपर भी क्या लगा देते हैं, फिल्टर पेपर लगा देंगे, ठीक है। और उसके ऊपर एक एड्जॉर्बेंट टिश्यू जो पेपर का पूरा सेट हो सकता है, कलेक्शन, बहुत सारे पेपर्स का कलेक्शन भी लगा सकते हैं। इसके नीचे एक प्लेटफॉर्म जिसके ऊपर ये सब रखेंगे और एक अपन क्या लेंगे, ट्रांसफर सॉल्यूशन या बफर सॉल्यूशन। अब देखो ट्रांसफर सॉल्यूशन क्या होगा, यहाँ से एब्जॉर्ब होगा, ठीक है, फिल्टर पेपर में जाएगा, फिल्टर पेपर से किस में जाएगा, जेल में, जेल से किस में जाएगा, नाइट्रोसेलुलोज पेपर में। और जब ये ऐसा जाएगा तो अपने साथ डीएनए के फ्रेगमेंट भी लेके जाएगा, ठीक है। अब ये डीएनए के फ्रेगमेंट और आगे ना चला जाए, इसके लिए अपन को क्या ऊपर फिल्टर पेपर और एड्जॉर्बेंट टिश्यू रखने, जो सारे के सारे ट्रांसफर सॉल्यूशन को क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, और सिर्फ सेगमेंट सेगमेंट कहाँ पर रह जाएंगे अपने, जो अपने ऊपर कैरियर लिया था कौन सा, नाइट्रोसेलुलोज पेपर, उस पर। तो जैसे बैंड थे वैसे के वैसे बैंड नाइट्रोसेलुलोज पे बन जाएंगे। और अपन ने इस तरीके से नाइट्रोसेलुलोज पे ट्रांसफ़र किए, इसलिए इसको अपन क्या कहेंगे, Blotting टेक्निक कहेंगे, ठीक है। और सबसे ऊपर, हाँ ये सब करने के बाद सबसे ऊपर वेट भी रखते हैं ताकि ये अच्छे से ट्रांसफ़र हो, ठीक है, कोई तकलीफ नहीं। अब ये सारी चीज़ें किस पे आ गई, नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे। यहाँ आने के बाद अपन इनको किसके साथ मिक्स करते हैं, डीएनए प्रोब के साथ। और डीएनए प्रोब आप पहले भी समझ चुके हैं, वो एक पर्टिकुलर जो सेगमेंट होगा उसे हाईलाइट करेगा, तो ये कुछ ऐसे बैंड बन जाएंगे, ठीक है। और ये डीएनए प्रोब जो होते हैं वो लेबल्ड होते हैं, तो बाद में ऑटो रेडियोग्राफी से इसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि भाई ये कौन कौन से थे। ये अपनी टेक्निक क्या कहलाती है, साउदर्न Blotting कहलाती है, ठीक है। क्या होगी, साउदर्न Blotting. अगर साउदर्न Blotting के स्टेप लिखने हैं तो अभी अपने जो डायग्राम बनाया था उससे स्टेप भी लिख सकते हैं। सबसे पहले अपन ने क्या किया था, डीएनए आइसोलेट किया था एक सैंपल से, फिर उस डीएनए आइसोलेट को क्या किया था, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम से क्या किया था, कट किया था। फिर उन अनइक्वल डीएनए फ्रेगमेंट को अपन ने अरेंज किया अकॉर्डिंग टू साइज, किससे किया था, gel electrophoresis से। फिर उसे क्या किया था, डीनेचर्ड किया था, किससे, एल्केलाइट ट्रीटमेंट से, जिससे डबल स्ट्रैंडेड डीएनए क्या हो जाए, सिंगल स्ट्रैंडेड। और ये क्यों करवाते हैं, ताकि बाद में डीएनए प्रोब क्या कर सके, वापस यहाँ पर बॉन्ड बनाकर आइडेंटिफाई कर सके। फिर जो जेल की अपर वाली सरफेस रहती है उसके ऊपर नाइट्रोसेलुलोज पेपर रख देते हैं और बाकी का जो भी अरेंजमेंट है उस डायग्राम के हिसाब से कर देते हैं। नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे क्या होंगे, डीएनए फ्रेगमेंट क्या हो जाते हैं, बाइंड हो जाते हैं। उनको और अच्छे से बाइंड करवाने के लिए उसे क्या कर सकते हैं, 80 डिग्री सेंटीग्रेड पे बैक कर सकते हैं। अब डीएनए फ्रेगमेंट जो है वो परमानेंटली फिक्स हो गया किस पे, नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे।
अब इन नाइट्रोसेलुलोज पेपर को क्या है, जिसमें रेडियो लेबल डीएनए प्रोब है उस सॉल्यूशन में रख सकते हैं, और ये सॉल्यूशन क्या करेंगे, पर्टिकुलर रीजन पे हाइब्रिडाइजेशन करके उन्हें क्या करेंगे, डिटेक्ट करने में हेल्प करेंगे। किससे, ऑटो रेडियोग्राफी से। ये अपने पूरे स्टेप होते हैं किसके, साउदर्न Blotting के। कोई तकलीफ नहीं, इस तरीके से अपनी कौन सी पूरी होती है, साउदर्न Blotting. इसे अच्छे से नोट कर लीजिए आप।
नेक्स्ट है अपने PCR। PCR क्या होता है? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। मतलब पॉलीमरेज की रिएक्शन होगी वो भी बार बार रिपीटेशन पे होगी, चेन फॉर्मेशन में होगी। अब पॉलीमरेज क्या होता है, जो होता है ये दो तरह के होते हैं, डीएनए पॉलीमरेज, आरएनए पॉलीमरेज, जो डीएनए के स्ट्रैंड को बनाने के लिए काम में लिए जाते हैं, आरएनए फॉर्मेशन के लिए यूज किए जाते हैं, यहाँ पे डीएनए के लिए होंगे और उनकी चेन रिएक्शन करवाएंगे। अब क्या होती है, किसने डेवलप की, ये सब अपना टॉपिक है। तो ये डिस्कवर की थी कैरी मुलिस ने, और जब तक ये 1989 में डिस्कवर्ड हुई थी उससे पहले ऐसा था कि अगर आपके पास कोई डीएनए सैंपल है और उसमें जो डीएनए कंटेंट है उसको आपको एम्पलीफाई करना है तो एक ही मेथड हो सकता है कि वेक्टर के अंदर इंसर्ट करो और उसकी क्लोनिंग करवाओ। लेकिन कैरी मुलिस ने जो डीएनए सैंपल को एम्पलीफाई करने के लिए, उसकी बहुत सारी कॉपी क्रिएट करने के लिए विदाउट वेक्टर की एक टेक्निक डेवलप की जिसको क्या कहते हैं, PCR. और ये बहुत ही अच्छी टेक्निक थी, इनके लिए इनको नोबेल प्राइज भी मिला था। तो this technique has made it possible to synthesize large quantity of DNA fragment without its cloning. PCR is a technique to rapidly, बहुत जल्दी जल्दी ये हो जाएगा, make millions to billions of copy of a specific DNA. It is ideally suited where the quantity of biological specimen available is very low. मान लो आप कोई क्राइम सीन पे आपको कोई एक छोटा सा कोई डीएनए सैंपल मिलता है और वो सैंपल बहुत कम है, आपको ऐसा लग सकता है कि टेस्टिंग के समय इसमें गड़बड़ी हो गई तो दूसरी बार है भी नहीं, तो आप पहले क्या चाहेंगे उस सैंपल की बहुत ज्यादा कॉपी बन जाए। अब क्लोनिंग में बहुत टाइम लग जाएगा, तो ये करवाने के लिए क्या कर सकते हैं, PCR यूज कर सकते हैं। PCR विद इन आवर्स उसकी बिलियंस ऑफ कॉपी क्रिएट कर देगा। ठीक है, क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है, तो PCR करवाने के लिए एक तो डीएनए चाहिए, मतलब डीएनए का सैंपल चाहिए जो एम्पलीफाइड करना है, प्राइमर्स चाहिए जो कि पॉलीमराइजेशन को स्टार्ट करवाएगा, टेक डीएनए पॉलीमरेज चाहिए। अब ये क्यों चाहिए वो ध्यान से रखना, ध्यान से सुनना मेरी बात। PCR जब होगा तो फर्स्ट स्टेप में अपन क्या करेंगे, ये देखो ये डीएनए जो है इनके बीच में जो बॉन्ड बने होते हैं उनको अपन को तोड़ना है, डबल स्टैंडर्ड को सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट करना है, और ये करने के लिए उसे बहुत ही ज्यादा हीट ट्रीटमेंट दिया जाता है, 90 टू 95 डिग्री सेंटीग्रेड। और इस टेम्परेचर पे जो जनरली डीएनए पॉलीमरेज होते हैं वो काम नहीं करते इतने ज्यादा टेम्परेचर पे। आपको पता है कि हर एंजाइम को एक पर्टिकुलर टेम्परेचर चाहिए होता है, तो वो तो यहां होगा नहीं। तो फिर क्या करेंगे, तो उसको करने के लिए ध्यान से सुनना, एक स्पेसिफिक डीएनए पॉलीमरेज ऑब्टेन करते हैं कहां से, बैक्टीरिया से, और बैक्टीरिया का नाम है थर्मस का टी एक्वेटिकस, उसकी स्पेलिंग, उसकी स्पेसीज होती है, और इसीलिए इसका नाम क्या रखा, टैक डीएनए पॉलीमरेज। ये भी एक डीएनए पॉलीमरेज है जो एक बैक्टीरिया में होता है जिसको कहते हैं थर्मस एक्वेटिकस, और वो नेचुरली ज्यादा टेम्परेचर वाले वाटर में पाया जाता है। इसका मतलब उसका जो डीएनए पॉलीमरेज है वो थर्मोस्टेबल है। तो एक टैक डीएनए पॉलीमरेज यूज करेंगे जो कि थर्मल स्टेबल क्या है डीएनए पॉलीमरेज। डीएनटीपी यूज करेंगे। देखो एनटीपी का मतलब होता है न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, क्योंकि अपन डीएनए बनाना है तो अपन को कौन सा लेना होगा, deoxy nucleotide triphosphate, D ATP, D GTP, D TTP, D अपने क्या हो जाएगा सीटीपी, ठीक है, ये सब यूज करेंगे ताकि वो बाद में जुड़ जुड़ के क्या करे, डीएनए की कॉपी बनाने में हेल्प करे। और एक बफर चाहिएगा जिससे अपन पीएच को क्या कर सके, मेंटेन कर सके। एपरेटस या मशीन जिसमें ये सब होता है उसको कहते हैं थर्मल साइक्लर। क्या कहते हैं, थर्मल साइक्लर, ठीक है। ड्यूरेशन, एक साइकिल जो है 225 सेकंड लेता है, बोले तो 4 मिनट में क्या होगा, एक साइकिल कंप्लीट हो जाएगा, आपका जो सैंपल है वो डबल हो जाएगा, ठीक है। और अगर 20 टू 30 रिपीटेशन करें, मतलब नेक्स्ट में 4 हो जाएंगे, उससे अगले में 8, और तो 20 टू 30 रिपीटेशन के बाद मिलियंस ऑफ कॉपी क्रिएट हो जाएगी, और एक पे लग, रफली लग रहे हैं 4 मिनट, तो 20 टू 30 मिनट मतलब लगभग 2-3 आवर्स में आप मिलियंस ऑफ कॉपी क्रिएट कर देंगे। स्टेप्स, 3 स्टेप्स होते हैं इसके। एक है डीनेचुरेशन जो कि पहला स्टेप होगा जो यहां पर एक्सप्लेन कर रखा है। दूसरा स्टेप होगा प्राइमर एनीलिंग, और थर्ड स्टेप में यहां लिखना भूल गया, मैं लिख देता हूं पॉलीमराइजेशन। क्या होगा, पॉलीमराइजेशन, ये क्या हो जाएगा, थर्ड स्टेप हो जाएगा, ठीक है। अब देखो फर्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, डीएनए का जो स्ट्रैंड होता है उसमें दो स्ट्रैंड होते हैं, एक 5 एंड से 3 एंड की तरफ, एक 3 से 5 की तरफ। उसे गर्म करते हैं, हीट ट्रीटमेंट देते हैं तो उसके बॉन्ड टूट जाते हैं। इस फर्स्ट प्रोसेस को कहते हैं डीनेचुरेशन। इससे डबल स्टैंडर्ड सिंगल स्टैंडर्ड में हो जाएगा। सेकंड में प्राइमर को ऐड किया जाता है जिसको कहते हैं प्राइमर एनीलिंग, या इसको प्राइमर बाइंडिंग भी कह सकते हैं। ये प्राइमर जुड़ जाता है। प्राइमर हमेशा दोनों स्ट्रैंड पे 3 एंड वाले पे जुड़ता है। क्यों? क्योंकि जो डीएनए पॉलीमराइजेशन स्टार्ट होगा, जो नया स्ट्रैंड बनेगा वो हमेशा 5 से 3 की तरफ बनना चाहता है। तो अगर 3 एंड की तरफ जुड़ेगा तो जो नया बनेगा वो फाइव, 5 से 3 की तरफ बनेगा, क्योंकि वो अपोजिट चलता है। देखो 3 के सामने क्या आता है, 5 बनेगा। अगर 3 के सामने कोई स्ट्रैंड बनेगा तो वो उल्टा बनेगा। तो अगर मुझे चाहिए कि जो नया वाला है वो 5 से बनना शुरू करे तो उसे जोड़ना कहां पड़ेगा, 3 पे।
ये सेकंड स्टेप होगा। थर्ड होगा पॉलीमराइजेशन, जो टैक डीएनए पॉलीमरेज और डीएनटीपी की, की हेल्प से करते हैं। और यहाँ पर ये प्राइमर और ये डीएनए पॉलीमरेज और ये डीएनटीपी क्या करेंगे, यहाँ एक और स्ट्रैंड बना देंगे, यहाँ पे भी एक और स्ट्रैंड बन जाए। ये एक से आपके क्या बन गए, दो बन गए, ठीक है। यूजेज क्या होता है, ऑब्वियस थिंग है, फॉरेंसिक साइंस में यूज करेंगे अपना जो डीएनए सैंपल होगा उसे क्या करने के लिए, एम्पलीफाई करने के लिए, डिटेक्शन ऑफ हेरिडिटी डिजीज के लिए यूज कर सकते हैं। बेसिकली ये सारी चीजें अलग अलग है, लेकिन इन सब में कंटेंट को बढ़ाने के लिए इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म को स्टडी करने के लिए, Genetic Engineering में, मॉलिक्यूलर मैपिंग में। इसको मैं समझा देता हूं, आपकी बुक में नहीं दे रखा मॉलिक्यूलर मैपिंग क्या होती है। देखो मैप क्या होता है, तो जनरल जो मैप होता है उसमें अपन एक पर्टिकुलर जगह को आइडेंटिफाई करते हैं, एक लोकेशन को, और अपनी जगह से उसकी रिलेटिव डिस्टेंस भी बता सकते हैं, यही मैप कहलाता है। यहाँ पे भी यही करना है, किसी एक ऑर्गेनिज्म की जो जीनोम है उसमें से हर जीन की एक पर्टिकुलर पोजीशन और उसकी डिस्टेंस दूसरे जीन से कितनी है वो लेबल करना है, उसे अपन मॉलिक्यूलर मैपिंग कहते हैं। उसमें भी ये इस्तेमाल में किया जाता है, ठीक है। तो आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है।
नेक्स्ट अपना टॉपिक है DNA Fingerprinting. वैसे तो देखो ये बहुत ही डिटेल्ड टॉपिक हो सकता है, लेकिन आपकी बुक में बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में दे रखा है। मैं इसका जो बेसिक कंसेप्ट होगा उसे समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको शॉर्ट में अच्छे से समझ में आ जाए कि ये काम कैसे करता है। तो देखो पहले तो अपन देखते हैं कि ये DNA Fingerprinting क्या है। तो बेसिकली इसे नाम देना चाहिए डीएनए प्रोफाइलिंग। क्या देना चाहिए? डीएनए प्रोफाइलिंग, क्योंकि ये जो टेक्निक है ये आइडेंटिफिकेशन के लिए काम में ली जाती है, ठीक वैसे के वैसे जैसे कहीं से फिंगरप्रिंट एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई करता है, इसीलिए इसके नाम में क्या आ गया, फिंगरप्रिंटिंग। और साथ ही साथ में ये आइडेंटिफाई करने के लिए अपन डीएनए यूज करते हैं, इसलिए इसको DNA Fingerprinting कह दिया। वैसे इसका एक्चुअल नाम क्या है, डीएनए प्रोफाइलिंग, ठीक है। तो it is a technique to identify a individual from a sample of DNA. एक सैंपल है और ये डीएनए सैंपल किसका है, इससे अपन किसी एक को आइडेंटिफाई कर सकते हैं looking at unique pattern in their DNA. और ये अपन उसको आइडेंटिफाई करने, डीएनए तो सब में ही होता है, तो हर एक डीएनए में कुछ यूनिक पैटर्न होंगे, इसको अभी अपन समझेंगे। उन यूनिक पैटर्न के बेसिस पे मैं क्या कर सकता हूँ, आइडेंटिफाई कर सकता हूँ किसी पर्सन को। इसको अपन क्या कहेंगे, DNA Fingerprinting. ये कुछ ऐसा है जैसे हर पर्सन के पास फिंगर होती है और हर पर्सन के फिंगर पे प्रिंट्स होते हैं, लेकिन ये प्रिंट का जो पैटर्न होता है ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। ठीक ऐसे कैसे हर ऑर्गेनिज्म के पास डीएनए होते हैं, लेकिन उस डीएनए के कुछ सर्टेन रीजन्स ऐसे होते हैं जो पर्सन टू पर्सन में वेरी करते हैं, और उन्हीं पैटर्न को अपन आइडेंटिफाई करके उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। These pattern can be used in similar way to fingerprint, hence it is known as DNA fingerprinting और it is also known as DNA profiling.
किसने डिस्कवर्ड किया था? एलेक्स जेफरी ने किया था। अब ध्यान से समझना, ये जो कंसेप्ट है ये, ये थोड़ा सा आपकी बुक में नहीं दे रखा, लेकिन इसके बिना तो फिंगरप्रिंटिंग समझना मुश्किल है। ये तो समझे कि डीएनए फिंगरप्रिंट बनाते किस चीज से, डीएनए से बनाते, डीएनए तो सब में ही होता है। तो देखते हैं, तो अपने पूरे डीएनए रीजन में जीनोम जो अपना पूरा है उसमें कुछ पार्ट ऐसा होता है जो नॉन कोडिंग डीएनए रीजन्स होता है और साथ ही साथ में वो हाईली रिपीटेटिव भी होता है। उस पार्ट पोर्शन को अपन कहते हैं सैटेलाइट डीएनए। क्या कहते हैं? Satellite DNA. अब इस सैटेलाइट डीएनए में कितने सीक्वेंस, कितने बेस पेयर है, उसके बेसिस पे दो तरह के होते हैं। मिनी सैटेलाइट जिसमें 10 टू 60 बेस पेयर का एक मतलब सीक्वेंस होगा जो बार बार क्या होगा, रिपीट होगा। और एक होता है माइक्रो सैटेलाइट जो थोड़े शॉर्ट बेस पेयर के होते हैं। जो मिनी सैटेलाइट होते हैं उसे कहते हैं variable number of tandem repeat, और जो माइक्रो सैटेलाइट होते हैं उसे कहते हैं S T R short tandem repeat.
V N T R मतलब variable number of tandem repeat. अब देखो यहाँ पर सबसे पहले ये देखते हैं कि टेंडम रिपीट क्या होता है। देखो टेंडम रिपीट का मतलब टू या उससे ज़्यादा बेस पेयर जो बार बार रिपीट हो, जैसे कि अपने कहें T A T A T A T A T A ऐसे रिपीट होता रहे। तो टी ए कितना बेस पेयर रिपीट हो रहा है, टू, ठीक है, और ये टू बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये रिपीटेशन क्या कहलाता है, टेंडम रिपीट। अब वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट का मतलब दो चीज़ों में वेरिएशन है कि एक तो ये जो रिपीट जो हो रहा है वो जो सीक्वेंस जो है कि कौन सा सीक्वेंस, अ, रिपीट हो रहा है वो उसकी लेंथ क्या है वो वेरी करता है, पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, और इस पर्टिकुलर सीक्वेंस के कितने रिपीटेशन होंगे वो भी अलग-अलग पर्सन में क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं। और इन्हीं वी एन टी आर को यूज कर कर, क्योंकि ये वी एन टी आर सब पर्सन में अलग होते हैं कि कौन सा सीक्वेंस रिपीट हो रहा है और वो सीक्वेंस कितनी बार रिपीट हो रहा है, ये हर पर्सन में अलग होता है। और इन्हीं वी एन टी आर को आइडेंटिफाई करेंगे और इन्हीं वी एन टी आर के क्या बनाएंगे, पैटर्न बनाएंगे, और वही अपना डी एन ए फिंगरप्रिंटिंग का क्या होता है, बेसिस होता है। एक चीज़ आप याद करें, आइडेंटिकल ट्विंस जो होते हैं उनके वी एन टी आर सेम्स होते हैं, तो उनके डीएनए फिंगरप्रिंट भी क्या होंगे, सेम होंगे। बाकी हर एक इंडिविजुअल के डीएनए फिंगरप्रिंट क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं, कोई तकलीफ नहीं। आगे का जो प्रोसेस है वो एकदम जाना पहचाना सा है। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, जो अपने पास सैंपल है उस सैंपल से अपन डीएनए को क्या करेंगे, आइसोलेट करेंगे, उस पर कट बनाएंगे किससे, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज से।
फिर उसकी साइज के अलोंग अरेंज करने के लिए gel electrophoresis यूज करेंगे, फिर उसे डीनेचर्ड करेंगे, फिर उसकी साउदर्न Blotting करवाएंगे और फिर उसका हाइब्रिडाइजेशन कराएंगे। यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन कराने के लिए जो डीएनए प्रोब यूज करते हैं उन्हें कहते हैं वीएनटीआर प्रोब। और वो क्या करेंगे, उस पर्टिकुलर जो ये अपने साउदर्न Blotting का जो पेपर मिला है या जो चीज़ मिली है उस पर पर्टिकुलर वीएनटीआर को क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, वहीं हाइब्रिडाइजेशन करेंगे, क्योंकि वीएनटीआर ही क्या होता है, पर्सन टू पर्सन क्या करता है, वेरी करता है, उसी से ही चेक करना है। और फिर ऑटो रेडियोग्राफी से एक एक्सरे फिल्म तैयार हो जाएगी, वो एक्सरे फिल्म उस पर्टिकुलर पर्सन का क्या है, DNA Fingerprinting. अब इसको आप मैच कर लो किसी पर, जिस भी आप पर जो आपको सैंपल है उससे मैच करके देख लो कि ये मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा। जैसे सपोज करो कि मैंने कोई क्राइम सीन था और उस क्राइम सीन पे मुझे कोई डीएनए का सैंपल मिला, मान लो ब्लड, फ्लैश, हेयर, किसी से भी, और उससे जब मैंने डीएनए का फिंगरप्रिंट तैयार किया तो कुछ ऐसा प्रिपेयर हुआ। अब मान लो कि मुझे दो सस्पेक्ट है जिस पे ऐसे डाउट है कि इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, तो उन दोनों के भी DNA Fingerprinting तैयार कर लो। अब मैच करके देखते हैं, तो देखो इस वाली जगह पर यहाँ पर है, इस वाली जगह पर यहाँ पर है, ये एकदम मैच कर रहा है। देखो तो कौन ज़्यादा मैच कर रहा है, बी ज़्यादा मैच कर रहा है, इसका मतलब बी जो होगा वो क्या होगा, क्रिमिनल होगा। ठीक है, तो इस तरीके से अपन इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो आगे यूजेज भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो पेरेंटल डिस्प्यूट जो होते हैं कि भाई कौन किसका बच्चा है, ये इसका बाप है या नहीं है, पेरेंट है या नहीं है, या इस पर्टिकुलर पर्सन का ये बच्चा है या नहीं है, तो वो अपन DNA Fingerprinting से क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब देखो इस केस में पेरेंटल डिस्प्यूट वाले केस में जो अपन, अ, एक मतलब चिल्ड्रन का क्या करेंगे अपन, वो बनाएंगे, क्या कहते हैं, DNA Fingerprinting बनाएंगे, जो भी बच्चा होगा चाइल्ड का जो फिंगरप्रिंट होगा वो बनाएंगे, और जो भी सस्पेक्ट है उनके भी फिंगरप्रिंट बनाएंगे। अब यहाँ पर हूबहू मैच नहीं करेंगे क्योंकि पर्सन अलग है, पर जिससे इस बच्चे का फिंगरप्रिंट ज़्यादा मैच करेगा वो उसका क्या होगा, फादर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है टू आइडेंटिफाई रेपिस्ट, मर्डरर, वो अपन इस तरीके से करेंगे, अपन देख चुके हैं। और जेनेटिक डिसऑर्डर जो होता है वो भी बिफोर बर्थ अपन आइडेंटिफाई कर सकते हैं किससे, DNA Fingerprinting से। तो ये अपने DNA Fingerprinting के बारे में अच्छे से नोट कर लीजिए। फिर अपने आज की लास्ट टेक्निक रहती है RFLP. आगे लेते हैं, नेक्स्ट अपन लेते हैं टॉपिक अपना क्या है, RFLP। R restriction, F fragment, L length और पी पॉलीमॉर्फिज्म। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि पॉलीमॉर्फिज्म वर्ड का मीनिंग क्या होता है। इसका मतलब होता है वेरिएशन।
किसमें वेरिएशन? लेंथ में वेरिएशन। तो लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब वेरिएशन इन लेंथ, और किसकी लेंथ में? जो डीएनए फ्रेगमेंट बने हैं उनकी लेंथ में। अब ये डीएनए फ्रेगमेंट कहाँ से बने हैं? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम को ट्रीट करने के बाद। तो किसी पर्सन का जो डीएनए है उसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम से जब अपन ट्रीट करते हैं तो जो फ्रेगमेंट बनते हैं उस फ्रेगमेंट में क्या वेरिएशन है, इसको अपन क्या कहेंगे? RFLP कहेंगे। इसको पहले अपन डायग्राम से अच्छे से समझते हैं, फिर इसकी डेफिनेशन वगैरह पे जाते हैं। सपोज करो कि एक ही स्पीसीज के दो इंडिविजुअल के ये क्या थे? डीएनए थे, ठीक है। और इन डीएनए पे क्या होगी? रेस्ट्रिक्शन साइट होगी, ठीक है, एक पर्टिकुलर रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के लिए। जैसे मान लेते हैं कि इस पर्सन पे यहाँ रेस्ट्रिक्शन साइट है, उसके बाद इसका वी एन टी आर होगा। अब वी एन टी आर तो पर्सन टू पर्सन क्या होता है? रिपीट होता है, मतलब अलग-अलग होता है। तो सपोज कर लेते हैं समझने के लिए कि इसका वी एन टी आर इतना लंबा था, उसके बाद दूसरी रेस्ट्रिक्शन साइट आ गई, ठीक है। अब देखो अपन को क्या करना है, दूसरा पर्सन लेना है, उसका भी वही पर्टिकुलर डीएनए सीक्वेंस उठाना है, लेकिन उसमें ये पहली रेस्ट्रिक्शन साइट थी, उसके बाद उसका वी एन टी आर आएगा, उसका वी एन टी आर मान लो थोड़ा ज़्यादा लंबा है, और उसके बाद उसकी रेस्ट्रिक्शन साइट आई। तो इन वी एन टी आर की वजह से इस रेस्ट्रिक्शन साइट की पोजीशन क्या आ रही है? अलग-अलग। अब मैं जब इसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से ट्रीट करूंगा तो यहाँ से कट होगा, इस कट के अलोंग ये एक सेगमेंट हो गया, यहाँ पर एक सेगमेंट हो गया और यहाँ वाला एक सेगमेंट हो गया। यहाँ पर क्या होगा देखो, एक सेगमेंट ये और एक ये पूरा सेगमेंट, ठीक है। अगर मैं देखूं इन दोनों पर्सन में जो रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट है ये वाले, इन फ्रेगमेंट की लेंथ में क्या है? वेरिएशन है, और यही वेरिएशन क्या कहलाती है? RFLP. जब मैं बाकी के प्रोसेस कर लूँगा gel electrophoresis वगैरह से, उसके बाद Blotting करवा दूंगा, सब कुछ करवाऊंगा, तो इन दोनों के अलग-अलग बैंड पैटर्न्स बन रहे हैं। इसमें देखो तीन थे, इसमें दो थे, ठीक है, और साइज के अलोंग अरेंज हो जाएंगे। ये जो फ्रेगमेंट लेंथ में पॉलीमॉर्फिज्म है इसी को ही क्या कहते हैं? RFLP, और इसे मार्कर की तरह यूज कर सकते हैं, आइडेंटिफाई करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो डेफिनेशन क्या होगी? RFLP is a technique that uses variation in homologous DNA sequence. Homologous DNA sequence का मतलब डीएनए जिनको अपन कंपेयर कर रहे हैं वो एक जैसे मेंबर से आनी चाहिए, बोले तो एक ही स्पीसीज के मेंबर से आनी चाहिए, in order to distinguish individual of same species, ठीक है। इंडिविजुअल्स के बीच में भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अलग-अलग स्पीसीज वाले लोगों को भी क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। और ये अपनी क्या होती है? R L, R F L P. अब इसके स्टेप क्या होंगे, इसके यूजेज क्या होंगे, वो अभी अपन देखते हैं, पहले आप ये नोट कर लीजिए।
नेक्स्ट देखते हैं स्टेप। स्टेप अपने जाने पहचाने लगभग लगभग सब में वही पैटर्न होता है स्टेप का। सबसे पहले अपन डीएनए लेंगे, उसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करेंगे तो डीएनए फ्रेगमेंट बनेंगे और वो फ्रेगमेंट अपने आप में क्या शो कर रहे हैं, लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म। लेकिन उन्हें देखने के लिए अपन आगे का प्रोसेस करेंगे, gel electrophoresis करेंगे, Blotting करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन करवाएंगे प्रोब के साथ, ऑटो रेडियोग्राफी से उनके पर्टिकुलर पैटर्न मिलेंगे जो कि अलग-अलग होंगे। ठीक है, ये अपने क्या होगा RFLP. यूजेज क्या होंगे, इन्हें फिंगरप्रिंट की तरह यूज कर सकते हैं, इन्हें किन्हीं दो स्पीसीज के बीच में रिलेशनशिप डिटरमाइन करने के लिए यूज कर सकते हैं, स्ट्रेन के रिलेशनशिप डिटरमाइन करने के लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, जो जीन का स्ट्रक्चर जो होता है उसका फंक्शन और स्ट्रक्चर और उनके क्वांटिटेटिव सिम्टम्स, इन सब के बारे में अब कैसे यूज कर सकते हैं, ये बहुत डिटेल्ड प्रोसेस हो जाएगा। तो इनके जो यूजेज है आप वो लर्न कर लीजिए। और एक RFLP मैप भी बना सकते हैं, किसके कॉर्न, राइस, वीट। ठीक है, तो ये सब अपने किसके बारे में था, RFLP के बारे में। इस तरीके से अपनी जो भी टेक्निक थी क्लोन जीएनए के एनालिसिस के लिए वो सब अपन ने कर ली। ठीक है, तो पहले आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर का सबसे लास्ट छोटा सा टॉपिक करके इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं।
लास्ट टॉपिक है अपना achievement of recombinant DNA technology. तो देखो वैसे तो छह, पांच छह पॉइंट लिखे हुए हैं, पर जनरली अचीवमेंट क्या होता है, या तो आप क्लोनिंग कर लो और या फिर ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, जिसमें भी अपन को क्लोनिंग ही करना है। तो क्लोनिंग करना आप किस किस की कर सकते हैं वो कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। जैसे मिफ जीन की क्लोनिंग कर सकते हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन जीन है। किसी डिजीज की जीन को क्या कर सकते हैं, क्लोनिंग कर सकते हैं ताकि उसकी स्टडी कर, कर सके, जैसे हीमोफीलिया जीन, हेपेटाइटिस वायरस के बी वायरस की जीन, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन या इंसुलिन हार्मोन। अब इसको जो जीन बनाती है उसकी अपन क्लोनिंग करवा सकते हैं ताकि अपन ये हार्मोन बना सके और फिर अपन इसको यूज कर सके। ये एक और क्लोनिंग का कारण हो सकता है। ये तो क्या हुआ था, कोई पर्टिकुलर जीन किसी प्लांट में इंसर्ट करवानी थी ताकि उसमें वो काम हो सके। ये दो क्या था, किसी डिजीज की स्टडी के लिए क्लोनिंग करवा रहे थे। ये क्या था, किसी डिजीज की थेरेपी के लिए, मतलब ग्रोथ हार्मोन, इंसुलिन ये बना पाएंगे अगर तो फिर अच्छी बात है। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जिसमें ह्यूमन का जो कंप्लीटली पूरा जीनोम जो होता है, ह्यूमन का जीनोम बहुत बड़ा है, उसके हर एक जीन की क्लोनिंग करके उसकी स्टडी करना, किस जीन का क्या काम है, ये सब एक तैयार किया गया जिसे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट करते हैं। उसमें भी ये सारी टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं। और या फिर क्या हो सकता है कि एंटीबायोटिक बनाने के लिए कर सकते हैं। अब उसके लिए क्या करते हैं, जैसे पेनिसिलिन जी एसाइलेज एंजाइम जो होता है, उस एंजाइम को बनाने वाली जीन को क्या करो, क्लोनिंग कर लो, और फिर उस जीन से अपन क्या करेंगे, एंजाइम बना पाएंगे, और वो एंजाइम बाद में क्या बनाएगी, पेनिसिलिन बनाएगी, तो पेनिसिलिन प्रोडक्शन में यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ अचीवमेंट है जिसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से किया जा रहा है, करेंगे नहीं, कर रहे हैं। ठीक है, तो इसके साथ ही ये अपना चैप्टर नंबर 15 जो है वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करूंगा कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर था मेरे हिसाब से और बहुत ही कुछ सीखने को मिलता है इस चैप्टर में। तो मिलते हैं अगले चैप्टर की वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए और खूब सारा हार्डवर्क कीजिए। Thank you for watching.